आप सभी लोग देखते होंगे कि हर साल आपके नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं और ये नोबेल पुरस्कार आपकी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं। इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इसीलिए कहा, कहते हैं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हों, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हों या वनडे एग्जाम की बात कर लीजिए, तो आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा। आप लोगों को मालूम चल जाएगा कि इस तरह के पुरस्कारों से आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस आते हैं। और अल्फ्रेड नोबेल का नाम आप लोग सुने होंगे, जो आप देखते हैं कि स्वीडिश रासायनिक इंजीनियर और आविष्कारक, व्यवसायी और परोपकारी एक व्यक्ति थे। और जो डायनामाइट की बात होती है ना, इसका आविष्कार इन्होंने ही किया था। और आप देखेंगे इनके जन्म की अगर हम लोग बात करें तो 21 अक्टूबर 1833 में स्टॉकहोम स्वीडन में इनका जन्म हुआ था। और अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल इनका पूरा नाम था। और इनकी डेथ 10 दिसंबर 1896 में इटली में हो गई थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नोबेल पुरस्कार के दाता के रूप में भी आप लोग इन्हें जानते हैं। और नोबेल पुरस्कार की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि कब से 1901 से शुरू हुआ था ये। और जो इकोनॉमिक्स का है वो आप देखिए कि पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था। और विभिन्न क्षेत्रों में जैसे भौतिकी ले लीजिए, रसायन विज्ञान ले लीजिए, शरीर विज्ञान या चिकित्सा साहित्य ले लीजिए, अर्थशास्त्र ले लीजिए, शांति के क्षेत्र में दिया जाता है। और जो स्वीडन है ना, यहाँ शांति के पुरस्कार को छोड़कर बाकी सभी पुरस्कार मिलते हैं और शांति का पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार नॉर्वे में मिलता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अभी वर्तमान में जो चिकित्सा है, शरीर विज्ञान है, इसका पुरस्कार किसे दिया गया है, इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। इनका नाम है स्वांते पाबो। ठीक है, स्वांते पाबो को 2022 का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। किस लिए दिया गया है ये हम लोग देख लेते हैं। इन्हें आप लोग स्वांते पाबो को अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। तो हाल ही में विलुप्त होम, होमोनिन और मानव विकास के जीनोम के क्षेत्र में शोध के लिए स्वीडिश अनुवांशिकी विद स्वांते पाबो को Physiology या Medicine के लिए वर्ष 2022 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है चिकित्सा का। और वर्ष 2021 में यह सम्मान संयुक्त राज्य अमेरिका के दो वैज्ञानिक डेविड जूलियस और आर्डेम पटापोलियन को तापमान और स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स की उनकी खोज हेतु दिया गया था। तो 2021 का भी आप लोग याद रख सकते हैं।
और वर्तमान में आप देखिए कि स्वांते पाबो को दिया गया है 2022 का। अगर हम लोग स्वांते पाबो के शोध की बात करें तो मानव विकास होमोसेपियंस लगभग आप देखेंगे ये तीन लाख वर्ष पहले अफ्रीकी में पहली बार, अफ्रीका में पहली बार दिखाई दिए थे। अफ्रीका महाद्वीप आप अगर आप लोग देखें ना तो देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे हमारा प्यारा भारत है और यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा अफ्रीका की बात हो रही है। और आप देखेंगे कि निकटतम ज्ञात पूर्वज नियंडरथल अफ्रीका के बाहर विकसित हुए और लगभग आप देखें चालीस कितना चार लाख वर्ष से तीन लाख वर्ष पहले, ये चार लाख वर्ष पहले वर्ष से आप देखिए तीस हजार वर्ष पहले तक यूरोप और पश्चिम एशिया में उनकी आबादी थी, जहां से वे विलुप्त हो गए थे। और नियंडरथल का जीनोम अनुक्रमण, नियंडरथल के जीनों को अनुक्रमित करने के बाद यह पाया जाता है कि हमारे विलुप्त रिश्तेदारों यानी कि हमारे सगे संबंधियों, हमारे पूर्वजों के पुरातन जीन अनुक्रम वर्तमान मनुष्य के शरीर विज्ञान को प्रभावित करते हैं। उदाहरण के लिए gene E P A S I, E P A S one का डेनिसोवन संस्करण उच्च ऊंचाई पर जीवित रहने में लाभ प्रदान करता है और वर्तमान में तिब्बतियों में आम देख आम है। और अनुदाहरण में नियंडरथल जीन है जो विभिन्न प्रकार के संक्रमणों के प्रति हमारी प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को प्रभावित करते हैं। और डेनिसोवा की खोज, ये आप देखें 2008 में साइबेरिया, साइबेरिया के दक्षिणी भाग में डेनिसोवा गुफा में उंगली की हड्डी का चालीस हजार वर्ष पुराना टुकड़ा खोजा गया था। और इस हड्डी के डीएनए अनुक्रमण में से पहले अज्ञात होमोनिन की खोज हुई थी और जिसे डेनिसोवा नाम दिया गया है। और विभिन्न मानव प्रजातियों का सह अस्तित्व आधुनिक मनुष्यों के पूर्वज नियंडरथल और डेनिसोवंस लगभग दो कितना यह बीस हजार वर्ष तक सह अस्तित्व में रहे। इस दौरान उन्होंने न केवल एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया बल्कि अंतर नस्ल भी विकसित की है। और आधुनिक समय में यूरोपीय और एशियाई मूल के मनुष्य में लगभग एक से चार परसेंट जीनोम नियंडरथल से उत्पन्न हुए हैं। और इसके अलावा डेनिसोवा और होमोसेपियंस के बीच जीन स्थानांतरण भी हुआ है। और यह संबंध पहली बार मेलानेशिया और दक्षिण पूर्वी एशिया के अन्य हिस्सों के लोगों में देखा गया था, जहां लोगों का छह परसेंट डीएनए डेनिसोवा से संबंधित है। और नोबेल पद्धति, प्राचीन डीएनए को अनुक्रमित करना आसान नहीं है क्योंकि यह खंडित, अत्यधिक खंडित होने के साथ कवक और बैक्टीरिया जैसे रोगाणुओं के संदूषण से युक्त होता है और कुछ समय के साथ डीएनए रासायनिक रूप से संशोधित हुए हैं और इसलिए पावो ने नियंडरथल के माइटो, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए का अध्ययन करने का फैसला किया और माइटोकॉन्ड्रिया कॉन्डिया, जिसे लोकप्रिय रूप से कोशिका का पावर हाउस भी आप लोग कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया भी कहते हैं इसे आप लोग। कोशिका कोशिका के अंदर का एक अंग है जिसका अपना डीएनए होता है इसमें। और यह भी आप देखें माइटोकॉन्ड्रियल जीनोम छोटा होता है और इसकी कोशिका में केवल कुछ अनुवांशिक जानकारी होती है, लेकिन इनकी इसकी हजारों प्रतियां मौजूद होती हैं और इससे सफल अनुक्रमण की संभावना बढ़ जाती है। और महत्व देखें तो मानव विकास को समझने में वैचारिक सफलता सर्वोपरि है और पाबो के शोध के परिणाम स्वरूप पैलियोजेनोमिक्स नामक एक नई वैज्ञानिक शाखा का उदय हुआ है, जो प्राचीन या विलुप्त जीवों के जीन के अध्ययन और विश्लेषण से संबंधित है। अब आप लोगों के दिमाग में यह भी आता होगा कि निएंडरथल कौन होते हैं। निएंडरथल वर्तमान मानव प्रजाति के निकटतम थे और यूरोप, जो यूरोप और पश्चिम एशिया में रहते थे। लगभग तीस हजार साल पूर्व विलुप्त होने से पहले उनका विस्तार दक्षिण, दक्षिणी साइबेरिया और मध्य पूर्व तक हो गया था। तो ये आप लोग दुनिया भर का छोड़िए, इनकी खोज को आप लोग याद रखिएगा, नोबेल पुरस्कार के बारे में एक सामान्य जानकारी रखिएगा और नो, अल्फ्रेड नोबेल के बारे में भी याद रखिएगा। और 2022 का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? स्वांते पाबो को। ठीक है, और भी बाकी जो आपके नोबेल पुरस्कार हैं उस, उन पर भी हम लोग एक एक करके देख लेंगे, उनके बारे में भी जान लेंगे।